पुरे भारत में लॉक्डाउन है और जो बात हम आपसे आज शेर करने जा रहे हैं। वो मेरा ब्यक्तिगत विचार है उसे अधरवाइज ना ले। लेकिन हाँ, अगर मेरी बातों में दम दिखे तो इसे शेर जरूर करें। सबसे पहली बात कि क्रोडा वायरस के संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए जो भारत सरकार का गाइड लाइन है उसे अक्षर सा फॉलो करें। यह हम आपसे विनम्र विन्ति करते हैं। साथ ही हम यह भी कहेंगे कि जो सक्षम है जो हेल्प करने की स्थिति में है वो जो प्रामति रहात कोस है उसमें कुछ भी पैसा चाहिए एक रुप्या हो दस रुप्या हो सौ रुप्या हो या कुछ भी हो एक के भारती होने के नाते उसमें जरूर दें। हम भी अपना एक दिन का जो इंकम है हम दे रहे हैं मैंने पहले ही बताया है कल का न्यूज मैंने देखा एक लाख सतर हजार करोर रुपे का राहात पैकेज विश्व का सबसे बड़ा राहात पैकेज की घुशना की गई कल उदेश गरीबों को कोई परेशानी नहों और देश की आवादी में से 80 करोर जो आवादी है वो इससे लाभानवित होंगे तीन मेहने तक गैस सिलेंडर उज्वला यूजना के तहत त्री और भी कई यूजनाओं का कल जो पैकेज है और भी कई पैकेज का कल घुशना किया गया उदेश सिर्फ यही है कि भारत का हर नागरिक भारत का हर व्यक्ति भूखा नसोए 80 करोर आवादी को इस राहत पैकेज से फायदा होने वाला है सो सकते हैं कि भारत की आवादी कितनी है और उसमें से 80 करोर लोग को इससे फायदा होने वाले है बिनती है बस जो इसे इन सु पुदाओं को जो पहुँचाएंगे लोगों तक उनसे विंति हैं कि इमानदारी पुरवर्वक के इन जो रहत की समग्रियां हैं उन तक पहुचाएं ताकि उन लोग को कोई परेशाई नहों तीन महेने तक यह सिलसला चलेगा तीन महेने तक का दिया कि यह राहत पैकेज तीन महें तक दिया जाएगा कि लोगड़ॉन के दौरान मैंने कि क्या किया यह आप सोच रहे होंगे तो कुछ तो अप्डेट दिया आप लोगों के लिए और कुछ जो खालिस में बचा तो कुछ बुक्स पढ़ें और मैंने मोधी की वेब सिरीज जो ज करें को पैकेज एनौन्स किया गया है कि दोनों कि यह घचा गया है दोनों किरू मोधी दिखा गया है वेब सिर्ज में मुझे लगता है कि हर भारति को वह जो देखनी चाहिए और जीयो सिन्यवर्म स्थाफ़ाork पर है वो काफी अच्छा लगा हमें और कोई व्यक्ति है जिसके लिए हर भारतिय के लिए दर्द है वो हर भारतिय नागरी के को खुश देखना चाहता है उसे हसता खेलता हुआ देखना चाहता है और कल का जो विश्व का सबसे बड़ा रहात पैकेज है कल जो एनॉंस किया गया है ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है कि इतनी बड़ी आवादी के लिए इतना बड़ा पैकेज तीन महिने के लिए क्या गया है और जो स्वास्थकर्मी है जो कोरेणा के जो सिपाई हैं जो लड़ रहे हैं और लोगों को मद्द कर रहे हैं उन्हें स्वस्थ होने में उनके लिए भी पचास लाख का बीमा तीन महिने के लिए गोशना किया गया है ताकि उन लोग कोई परेशानी ना हो तो हम सिफ इतना कहना चाहते हैं कि इन सबसे मतलब एक ही अर्थ निकल करके आता है कि हमें सतर्क रहना है अपने घर में रहना है और घर में भी अपने आपको थोड़ा स का डिस्टेंस बना करके रखना है हाथ धोते रहना है बार-बार साबुन से हाथ धोते रहना है सेनेटाइज करते रहना है अपने आपको जो बाहर से सामान आता है उसे सेनेटाइज करना है क्योंकि कोरोना के वायरस के संक्रमन को रोगने के लिए ये सब बहुत जरूरी है क्योंकि जैसे ही ये तीसरे स्टेज में पहुँचेगा तब उसे सम्हालना मुश्किल हो जाएगा और हम अपने देश पर देश में आये इस विक्ता से तभी बस सकते हैं जब हम अपने घर में रहेंगे और वारस सरकार के गाड जो क्रोना वारस से बचने का गाड लाइन है अक्षर सा फॉलो करेंगे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा जानकारी अच्छी लगी होगे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक किजिए शेर किजिए सब्सक्राइब किजिए हमारे चैनल को हम फिर मिलें किसी और ने अब्रिक साथ तो तक हि है बिहार सुस्त रहिए सुस्त रहिए सुस्त रहिए सतर करहिए